साथियों सादर प्रणाम आज मैं पूली हाउस के अंदर हो रही फसलों के बारे में आपको दिखा रहा हूँ और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर यह मटर की फसल तयार हो चुकी है सीद कालिन टमाटर भी तयार हो रहे हैं यह चेरी टमाटर यहाँ पर तयार हो चुका है देख लीजिए इस तरह से यह पक चुके हैं और आज से हमने अपने खेज से बीन निकालना भी शुरू कर दिया है आप देख सकते हैं इस तरह के बीन मेरे और्गनिक फाम में तयार हो रहे हैं यह लंबी भराइटी के बीन हैं और कापी स्वादिस्ट होते हैं देख लीजिए यह सुद्ध और्गनिक खाद से तयार किये हुए हैं और्गनिक खाद भी हम सुवम यहां पर तयार करती हैं जितने भी खरपतवा रहते हैं उनको सड़ा कर देख लीजिए कितना अच्छा पोदा कितना खरापन लिए बीन आप देख सकते हैं कि द्धनिया भी तयार हो रहा है कि यहां पर कीबी की पहुत साला तयार कर रहे हैं अब यह भी एक कटिंग हमने यहां पर लगाई है देख लीजिए आज मतर का तुड़ान मतर का तुड़ान यह खुद मेरे फारम से निकलीवी मतर है देख लीजिए बीन अलगा है मेटाज इस तरह से मतर यहां पर तयार हो रही है फ्लावरिंग स्टेज पर हैं एक तरफ फ्लावरिंग स्टेज पर और दूसरी तरफ यह तयार हो चुकी है अब एक दू दिन में सारे पोदे यहां से हटा दूंगा उसके बार यहां पर पालक उगरे की बुवाई की जाएगी देख सकते आप भैंगन की भी साल अच्छी फसल निकली अब समाप्ति की और सारे पोदे में निकाल चुका हूं कुछ पोदे रखी हुए अगली बार इन में दुबारा फसल लगे गुलावता पोदा है इस तरह से है यहां पर पालक बीन इत्यादी में बोचुका हूं दस वीज दिनों में फसल तयार होने की स्थिटी में होगी आज इतनी सबजी यहां पर निकाल चुका हूं प्रती दिन इतनी प्रती एक दिन घर की सबजी यहां से निकल जाती है दोनों टाइम यह देख लीजी कल भी इतनी निकली थी आज भी इतनी निकाली यह मतर और बीन है और चेरी टमाटर रोज चेरी टमाटर घर के लाइक यह से निकल जाते हैं सबजी भी यह से निकल जाती है तो साथियों आपने देखा कि किस तरह से इस छोटी से पूली हाउस में सबजी का उत्पादन हो रहा है और यहां से मेरे घर की अधिकान सबजी यही से निकलती है और एक यह दो मेने की नहीं बलकि बारह मासी क्योंकि पूली हाउस के अंदर टेंपरेचर मेंटेन होता है थोड़ा बहुत गर्मी होती है इसकी वज़े से हम यहां पे बारह माने सबजी उगा सकते हैं और इस पूली हाउस का फाइदा ले सकते हैं साथियों आज इतना ही फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नमस्कार